जब 3 दिसंबर को भाजपा सरकार की वापसी का जश्न मनेगा तो लड्डू के साथ ratlami sev भी खूब खाया जाएगा।
पांच राज्यों के एग्जिट पोल के रिजल्ट आने के बाद से मध्यप्रदेश में बीजेपी की सरकार बनती दिख रही है, जिससे बीजेपी नेता खुशी जाहिर कर रहे हैं। इसी बीच pm modi का एक वीडियो फिर से Viral हो रहा है, जिसमें उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए कहा था कि 3 दिसंबर को वह जीत के बाद ratlami sev खाएंगे। अब सवाल उठता है कि आखिर ये ratlami sev क्या है, जिसका नाम pm modi की जुबां पर भी आ गया। ratlami sev का नाम तो आपने जरूर ही सुना होगा। खान-पान की बात हो और मालवा का जिक्र ना किया जाए तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। मध्यप्रदेश का मालवा क्षेत्र अपने अनोखे स्वाद के लिए दुनिया भर में मशहूर है। मालवा का रतलामी नमकीन इन्हीं में से एक है जो अपने तीखे स्वाद के लिए काफी पसंद किया जाता है। आपको बता दें कि मशहूर ratlami sev का इतिहास करीब 200 साल पुराना है, जिसकी जड़ें आदिवासियों और मुगलों से जुड़ी हुई हैं। दरअसल 19वीं सदी में कुछ मुगल शाही परिवार के लोग रतलाम आए थे। इस दौरान उन्होंने सेवइयां खाने की इच्छा जताई थी, जो गेहूं से बना करती है, लेकिन उस समय रतलाम ने गेहूं उगाया नहीं था क्योंकि यह अमीरों का खाना हुआ करता था। ऐसे में गेहूं ना होने की वजह से मुगलों ने वहां रहने वाली भील जाति के आदिवासियों को बेसन से सेवइयां बनाने को कहा और इस तरह ratlami sev की शुरुआत हुई। ये सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि दूसरे देशों में भी मशहूर है। धीरे-धीरे ये सेव इतना मशहूर हुआ कि साल 2017 में इसे जीआई टैग भी दिया गया।